Hello student, I am Shaikh Tayyab and welcome to the YouTube channel of Genius Science Classes. And in this video we are going to learn how to find the square of three digit numbers. जैसे कि बच्चों लास्ट वीडियो में हमने देखा था कि दो डिजिट के नंबर का स्क्वायर तीन सेकंड और तीन सेकंड के अंदर कैसे निकालते हैं। तो आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं कि तीन डिजिट के स्क्वायर यानी 101 से लेके 999 तक के नंबर हम सात सेकंड, सात या आठ सेकंड में हम निकाल लेंगे। ठीक है, तो जैसा कि मैं लास्ट लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि seventh, eight, nine, tenth, eleven, twelfth के बच्चों को जो है कैलकुलेटर अलाउड नहीं है और एट, नाइन, टेंथ वालों को तो लॉग कैलकुलेशन भी नहीं आता। तो कहीं ना कहीं फास्ट कैलकुलेशन परफॉर्म करने के लिए ये ट्रिक आपको हेल्प करेगी। वैसे ट्रिक्स बहुत सारी मार्केट में घूम रही है, बहुत सारी ट्रिक्स है, लेकिन बहुत सारी हमको जान करके क्या मतलब है। जो ट्रिक सबसे सिंपल है, सबसे इजी हो, उसी को हमको यूज़ करना चाहिए और जो सारे नंबर में अप्लाई हो सके। तो 101 से लेके 999 तक थ्री डिजिट के नंबर में इस ट्रिक को यूज़ करके हम फास्ट कैलकुलेशन परफॉर्म कर सकते हैं। तो आओ देखते हैं कुछ नंबर्स। जैसे कि सबसे पहले हम देख लेते हैं 108, 108 का स्क्वायर करना है। और पहले आप इसको समझो, अभी मैं सात और आठ सेकंड के चक्कर में नहीं हूं, मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं। ठीक है, जब आप 108 का स्क्वायर करने जाएंगे तो पहले हमको इस नंबर 108 को एक राउंड फिगर में रखना है। ठीक है, यहाँ पे जैसे राउंड फिगर 100 होगा तो 100 से कंपेयर करना है। ठीक है, 100, तो ये 100 कब होगा, या हमको इसमें से 8 माइनस करना पड़ेगा तो ये 100 होगा। तो आप एक काम करेंगे, 8 माइनस करेंगे तो साथ ही साथ 8 प्लस भी करेंगे। मैं प्रोसीजर सिखा रहा हूं आपको, टेक्निक सिखा रहा हूं। तो चलो, मैंने क्या किया, पहले 108 में से 8 को माइनस कर दिया तो कितना बचेगा, 100। Then अब 108 में 8 को प्लस कर दो तो कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा 116। तो पहले 108 में से 8 माइनस किया तो 100 आया, 108 में 8 प्लस किया तो 116 आया। अब ओनली 8 का स्क्वायर, सिर्फ एक मरतबा 8 का स्क्वायर कितना होता है, 64। बस हो गया, आ गया आपका आंसर। तो बच्चों हम इसको हमेशा यहां पर जो है 100 से डिवाइड करेंगे तो यहां दोनों नंबर काउंट होगा। 10 से डिवाइड करोगे तो एक नंबर काउंट होगा, बट जनरली हमको हमेशा 100 से डिवाइड करना रहेगा। ये 100 और ये 100 कैंसिल। अब इसको ज्वाइन कर दो तो ये हो गया 1 1 6 एंड 6 4। अगर कोई तीसरा नंबर आता है तो कैरी करना पड़ता है उसको, लेकिन दो ही नंबर है तो डायरेक्ट ज्वाइन कर दिया और ये मिल गया आपका आंसर 108 का स्क्वायर।
अब और एग्जाम्पल देखते हैं, चलो 312, 312 का स्क्वायर देखते हैं हम लोग। ओके, फिर से ध्यान दो, समझो, बहुत इजी है, समझ में आ जाएगा। एक दो कुछ एग्जाम्पल्स मैं कैलकुलेट करूंगा, सॉल्व करके आपको दिखाऊंगा, then उसके बाद कुछ एग्जाम्पल्स आप खुद से सॉल्व करना, एकदम क्लियर हो जाएगा। तो बच्चों जैसे 312, 312, तो इसको राउंड फिगर इसका कितना होगा 300, ठीक है। तो 300 के आसपास लाने के लिए आप इसको क्या करना पड़ेगा, पहले माइनस ट्वेल्व करना पड़ेगा, और जब माइनस ट्वेल्व करेंगे तो प्लस ट्वेल्व भी करना पड़ेगा। चलो 312 में से 12 माइनस किया तो कितना हो गया ये 300 इंटू 312 में 12 को प्लस कर दिया तो कितना हो गया 324, 324, और 12 का स्क्वायर कितना होता है 144, ये हमको मालूम है। जैसे कि मैंने लास्ट वीक में आपको बताया कि 100 से डिवाइड करना पड़ता है और यहाँ ये दो नंबर ज्वाइंट होगा। यहाँ पर भी देखो दो 100 से डिवाइड किया, ये दो नंबर। अब ये तीसरा बचा, इसका क्या होगा आओ मैं बताता हूँ। पहले ये काट दिया मैंने, 3 बचा, 3 चौक 12, ऊपर गया एक हासिल, 3 दूनी 6 और 1 7, और 3 तिया 9, ये 1 4 4। अब डायरेक्ट ज्वाइन नहीं करना है, ये दो नंबर ज्वाइंट होगा, ये कैरी में चला जाएगा, आके यहाँ पर ऐड हो जाएगा। तो ये हो गया 97344। तो ये हमारा जो है 312, 312 का स्क्वायर हमको मिल गया 97344। तो ऐसे में और अब थोड़ा इससे और डिफिकल्ट एग्जांपल लेता हूं तो आपको और ज़्यादा क्लियर होगा। ओके बच्चों, अगला एग्जांपल हम देखते हैं। जैसे कि हम देखते हैं 487 का स्क्वायर, ठीक है, 487 का स्क्वायर। तो 487 राउंड फिगर नियरेस्ट अबाउट ये 500 हो जाएगा, ठीक है। अगर इसको 500 के हम करीब करते हैं तो इसमें 13 प्लस करना पड़ेगा, 13 प्लस करेंगे तो ये 500 हो जाएगा, और 13 प्लस किया तो 13 माइनस भी करना पड़ेगा। चलो जब 487 में 13 प्लस किया तो ये हो गया 500 इंटू 487 में से 13 माइनस किया तो ये हो जाएगा 474 और 13 का स्क्वायर इट इज 169। जैसा कि मैंने आपको बताया कि always it is divided by 100, और ये दो नंबर यहाँ पर काउंट करेंगे, 100 से डिवाइड किया तो ये डबल जीरो गेट कैंसल। अब पाँच चौक बीस के जीरो ऊपर गया दो, पाँच सत्ते पैंतीस और दो छत्तीस सैंतीस के सात ऊपर गया तीन, पाँच चौक बीस और तीन तेईस, ट्वेंटी थ्री, और ये आया 169 यहाँ पर चल रहा है। ये एक नंबर जो कैरी हो जाएगा and your answer is 237169 is the answer. This is the square of 487। Okay, और हम लोग एग्जाम्पल देख लेते हैं, फिर इससे भी डिफिकल्ट एग्जाम्पल देखेंगे हम। तो अब ये देखते हैं 775 का स्क्वायर देखते हैं, 775 का स्क्वायर। ओके, तो 775 राउंड फिगर 800 के करीब है, अभी ये 800 के करीब है, ठीक है। तो 800 करने के लिए 25 प्लस करना पड़ेगा, उसके बाद 25 प्लस किया तो 25 माइनस भी करना पड़ेगा, ठीक है। तो 775 में 25 प्लस किया तो ये हो गया 800, देन मल्टीप्लाई बाय 775 में से 25 माइनस किया तो ये हो जाएगा 750, देन 25 का square 625, okay, then divided by 100, तो यहाँ भी दो नंबर काउंट हो जाएगा, double zero get cancel, eight into zero zero, आठ पंजे चालीस, ऊपर गया चार, आठ सत्ते छप्पन, सत्तावन अट्ठावन उनसठ साठ, ये 60 और ये 625 में 6 कैरी हो जाएगा and your answer is 600625। ये आपका आंसर आ गया है 775 का स्क्वायर। और मैं इसमें एक बात बताऊं, कभी-कभी अगर ये नंबर ज़्यादा बड़ा हुआ, जो डिफरेंस हम कर रहे हैं, वैसे बहुत ज़्यादा बड़ा तो नहीं होगा, लेकिन अगर ज़्यादा बड़ा, बोले सर इसका स्क्वायर याद तो रहना चाहिए, अगर कभी ये नंबर बड़ा हुआ और इसका स्क्वायर निकालना हो तो हम 2 डिजिट की टेक्निक का भी यूज़ कर सकते हैं। Without calculator, without any system हम नंबर 3 डिजिट के नंबर को इजीली सॉल्व कर सकते हैं। कुछ और भी अब इससे बड़े हम कुछ कॉम्प्लिकेटेड एग्जाम्पल देखते हैं कि कहीं-कहीं कुछ अजीब से थोड़ा कॉम्प्लिकेशंस आएंगे तो उसको भी हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं 3 डिजिट के अंदर ही। ओके, तो बच्चों अब मैं कुछ एक दो ऐसे एग्जाम्पल आपको बताने वाला हूं जिसमें कुछ कॉम्प्लिकेशंस आ सकते हैं, तो उस कॉम्प्लिकेशंस को भी हम लोग कैसे टैकल करेंगे, कैसे इजीली उसको सॉल्व कर लेंगे, आओ देखते हैं। तो जैसे कि अगर मैं 747 ये नंबर एक लिया मैंने, इसका स्क्वायर करता हूं, ठीक है, तो यहाँ पर कुछ कॉम्प्लिकेशंस आएंगे। जैसे 747 को पहले हम राउंड फिगर करने जाएंगे तो 750 it is a round figure, अब 700 पे मत जाओ, ठीक है, 750। तो 750 करने के लिए इसमें क्या करना पड़ेगा, 3 प्लस करना पड़ेगा, और जब 3 प्लस करेंगे तो 3 माइनस भी करना पड़ेगा। टेक्निक हमारी वही रहेगी, टेक्निक वही चल रही है, बट थोड़ा कैलकुलेशन के टाइम पे थोड़ा और दिमाग लगाना पड़ेगा, ठीक है। 747 में 3 प्लस किया तो ये कितना हो गया, इजीली 750 हो गया, इनटू 747 में से 3 माइनस किया, अब ये कितना हो गया, 744 हो गया, ओके, और 3 का स्क्वायर तो हम लिखेंगे 09, ठीक है। हमेशा ऐसा 2 डिजिट में लिखो, जब हम डबल डिजिट का स्क्वायर कर रहे थे तब भी आपने देखा था, ओके।
और जब करेंगे डिवाइडेड बाय हंड्रेड तो ये दोनों नंबर काउंट हो जाएगा। जैसा कि आपने देखा हमेशा ये हमारा टेक्निक है। ओके, एक ज़ीरो तो इजीली कट गया। अब 75 डिवाइड बाय 10, तो हम इसको डिवाइड करके 7.5 लिख सकते हैं। चलो लिख लेता हूं मैं, काट दिया, ये हो गया। अब 7.5 इंटू सेवन फोर्टी फोर और ये जीरो नाइन। अब प्रॉब्लम ये है कि जब तक एक, एक नंबर था सिंगल नंबर तो मल्टीप्लाई करने में कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। अब ये आ गया है डबल डिजिट नंबर, अब इसको मल्टीप्लाई करने में प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है। तो इसको हम क्या करेंगे, कन्वर्ट करेंगे। जैसे 7.5 को मैं 15/2 भी लिख सकता हूँ, 15 का आधा साढ़े सात होता है, अभी भी डबल डिजिट नंबर है। अच्छा, क्या मैं ऐसा लिख सकता हूँ, इसको मैं लिख सकता हूँ 30 डिवाइडेड बाय 4। बोले सर अभी भी डबल डिजिट है। अरे डबल डिजिट है तो क्या हुआ, लेकिन जीरो को हम डायरेक्ट आगे बढ़ा सकते हैं ना, 3 से मल्टीप्लाई करके इजीली। तो मैं 7.5 को अलग तरीके से लिख रहा हूं। जब भी ऐसा कभी नंबर आएगा तो आप उसको ऐसा लिखने की कोशिश करना कि एक जीरो साथ में आ जाए, तो आप एक नंबर से मल्टीप्लाई करोगे और जीरो डायरेक्ट सामने लगा दोगे, ठीक है। तो मैं 7.5 को मैं लिखता हूं thirty upon four into seven forty four, ठीक है। और यहाँ तो जो जीरो नाइन चल रहा है दोनों नंबर चलता रहेगा, ठीक है। पहले मैं 4 से इसको मैं काट देता हूँ, चार एक चार बचा तीन, ठीक है, 34 हो गया, चार अट्ठे बत्तीस बचा दो, चार छंग चौबीस, यानी 30 मल्टीप्लाई बाई 186 और ये जीरो नाइन। ओके, अब मैं 3 से सिर्फ मल्टीप्लाई करूंगा और डायरेक्ट एक जीरो लगा दूंगा तो पूरा 30 से वो मल्टीप्लाई हो गया। तीन छंग अठारह ऊपर गया एक, तीन अठे चौबीस और एक पच्चीस के पांच ऊपर गया दो, तीन एक तीन और दो पांच। तो यानी आपने 3 से मल्टीप्लाई किया तो 558 आया और मैं जीरो को इस तरह से लगा दिया और ये जीरो नाइन यहाँ कैरी करने के लिए तीसरा नंबर नहीं है, तो your answer is 5580 और zero nine is the answer. Okay, तो बच्चों आपने देखा कि अगर कुछ कॉम्प्लिकेशंस भी आया तो भी हम किस तरह से इजीली 3 डिजिट के स्क्वायर्स हम आसानी से निकाल सकते हैं। अब एक और मैं इसी तरह से कॉम्प्लिकेशन वाले नंबर ले लेता हूं ताकि कोई भी प्रॉब्लम आपको कहीं भी कुछ इस तरह की बात आए तो उसको आप इजीली सुने, तो आप बोलेंगे सर ने इजी इजी नंबर बता दिए, अब डिफिकल्ट नंबर देखो यहाँ प्रॉब्लम हो रही है, हो ही नहीं रहा है मल्टीप्लाई। ऐसा नहीं है। आओ देखते हैं, नंबर लेते हैं 442 का स्क्वायर। यहाँ पर भी इस तरह का छोटा सा कॉम्प्लिकेशन आ सकता है जिसको हम अरेंज करके सॉल्व कर लेंगे। तो बच्चों 442 को राउंड फिगर 450 बनाना आसान है, तो मैं एक काम करता हूँ, प्लस एट करूंगा तो फिर मैं क्या करूंगा, माइनस एट भी करूंगा। 442 में 8 प्लस किया तो ये हो जाएगा 450। ओके, इंटू 442 में से 8 अगर मैं माइनस करता हूं तो ये हो जाएगा 434 हो जाएगा।
ओके, और 8 का स्क्वायर कितना होता है? 64, मैंने लिख दिया। Then always it is divided by 100, तो यहाँ दो नंबर काउंट हो जाएगा। ठीक है, तो 0 0 कट गया। अब 45 डिवाइड बाय 10 को मैं 4.5 लिख सकता हूँ, जैसे कि मैंने यहाँ पर किया था। तो ये 4.5 इंटू 434 और ये 64। बच्चों अब जहाँ पे थोड़ी सी चालाकी करते हैं, चूंकि दो नम-, दो डिजिट है, मल्टीप्लाई करना भारी पड़ेगा, तो मैं 4.5 को लिख सकता हूँ नाइन अपॉन टू, नौ का आधा साढ़े चार होता है, तो nine upon two into four thirty four और ये चल रहा है 64, दो दूनी चार, दो एका दो और दो सत्ते चौदह। ओके, टू से डिवाइड कर दिया, नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे, नौ सत्ते तिरसठ, तिरसठ के तीन ऊपर गया छः, ठीक है, नौ एका नौ और छः पंद्रह के पाँच ऊपर गया एक, नौ दूनी अठारह और एक उन्नीस, वन नाइन फाइव थ्री और यहाँ पर क्या है 64, तो your answer is 1953 64। तो ये मिल गया बच्चों हमको 442 का स्क्वायर भी मिल गया। ठीक है, तो बच्चों जैसा कि मैंने शुरू में आपको बताया कि 8 9 टेंथ 11 ट्वेल्थ के बच्चे इवन नीट और जेई का भी एग्जाम देते टाइम या बोर्ड का भी एग्जाम देते वक्त फास्ट कैलकुलेशन में कभी-कभी नंबर छोटे होते हैं, कैलकुलेशंस छोटे होते हैं, जहां हम ये सोचते हैं कि लॉग नहीं भी यूज़ करेंगे तो हम फास्ट सॉल्व कर लेंगे, तो ऐसी जगह सॉल्व करने में हमारी स्पीड बढ़ेगी, हमारा टाइम बचेगा। और 8 9 टेंथ के बच्चों को तो लॉग भी नहीं आता है, तो उनको तो बहुत हेल्प मिलेगी। तो हम इस तरह की टेक्निक्स यूज़ करके हम अपने कैलकुलेशन को, अपनी स्पीड को फास्ट कर सकते हैं और डेली लाइफ में भी जो है बहुत से लोग इसको यूज़ कर सकते हैं। तो इसी तरह मैं अपने अदर सिलेबस के साथ साथ यानी मैथ्स और फिजिक्स के साथ साथ बीच बीच में कोई ना कोई अच्छी और बेहतरीन ट्रिक्स आपके सामने रखूंगा, ताकि ये आपकी पढ़ाई में, आपकी स्टडी में एक पावर प्रोवाइड करने का काम करे। Okay, good bye.